शासन प्रशासन के लाख उपायों के बाद भी सड़क हाथसों पर लगाम लगना भी भी सबसे बड़ी चुनोती बनी हुई है लापरवाही के चलते जहां लोगों की जान भी चली जाती है वहीं परिवार को भी आजीवन भीशन दुख जहिलना पड़ता है जब मामला किसी के वी आईपी के मन बड़े से वाहन को चलाने और दूसरे लोगों की जान लेने का हो तो बड़ा सवाल खड़ा होता ही है आजमगड में ऐसे ही एक मामले में अनियंतरित बीमड़ु कार ने बाइक सवार दो यूवकों को रौन दिया आजमगड के पुलिस अधीक्षक सुधीर कुमार सिंग ने बताया है कि संबंदित घटना से जुड़ी बीमड़ु कार को कबजे में ले लिया गया है जिसमें अग्रिम कार्रिवाई किये जा रही है जबकि दूसरी तरफ यह बताया जा रहा है कि यह बीमड़ु कार आईपील खिलाडी रहे कामरान की है कामरान राजस्थान की टीम से आईपील में खेल चुका है और वहें मौजनपत के नदवा सराय का मूल निवासी है गटना के बारे में बताया जा रहा है कि मुबारक पोहदाना चेतर के फकर अधीन पोर के पास इसी कार की टकर से बाइपसवार की मौत हुग गई थी और उसका दूसरा साथी गंभील रूपसे घायल हो गया जिसे आसपास के लोगों के द्वारा जिलास्पताल में घरती कर जहां हालति गंभीर बनी हुई है आजमगड शहर कोटवाली छेतर के चकला निवासी आकाश निगम 27 वर्षे पुत्र स्वरगिया शोक निगम शहर कोटवाली छेतर के महला निवासी अपने मित्र शिवम वर्मा के साथ रात में महु इस्थित शादी के निमंतर में जा रहे थे की बाइक जैसे ही फकर उद्दीन पूर के पास पहुंची पीछे से आ रही ब्यम डब्लू कार ने जोरदार टक कर मार दी और घाया लो गए जिसे जला स्पताल में भरती कराया गया जहां डॉक्टरों ने आकाश निगम को म्रत घोशित कर दिया घर पर ही रिक्षा और बाइक सर्विसिंग सेंटर चलाता था और माबाप का इकलोता था अम्रतक की तीन बहन है आज हमगर से रतन प्रकाश्टर पाठी की रिपोर्ट इसमें आइपल खिलाणी कैवे थे जानकारी भी नहीं कि आइपल खिलाणी है नहीं है एक प्यूर लिए एक एक्सिडेंट का किस था और उसमें पुलिस नहीं करवाई की है और उसमें पूसे अधिश्ट गया तो पित्न है लिक्ट आप न्यूज इंडिया को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस्ट करें लेटिस्ट न्यूज अपडेट के लिए